सो आज का फिस्ट वर्ड जै थाली, थाली का उम इंगलिश हो लेंगे प्लेट, नेक्स्ट वर्ड वी हैव परात, परात एक तरीके बड़ी थाली होती है उसका उम इंगलिश भो लेंगे प्लेटर, प्लेटर Next word we have katori इसको मिलीश हो लेंगे bowl next word है kata जिस से आप mehagi वगरा खाते हैं चॉमीन वगरा खाते हैं सको मिलीश हो लेंगे fork Next word है चाकू यह तो common word है इसका मतलब तो आपको पता ही होगा इसको मिलीश हो लेंगे knife knife अब next है छीलने वाला चाकू। यह specially आलू वगरा को छीलने में काम आता है। गाजर वगरा को छीलने में काम आता है। तो इस तरीके के चाकू Wiki लेंगे Peeler Next is इसको Wiki लेंगे spoon Next word we have PYALA Piala को Wiki लेंगे cup Cup और तशतरी जिसमें आप चाय थंडी करके पीते हैं इसको में इंगलिश हो लेंगे Saucer Saucer Next word ए चायदानी चायदानी को इंगलिश हो लेंगे Tea pot Tea pot Next we have Qadukas जो गाजर को गिसने में काम में आता है तो Qadukas को इंगलिश हो लेंगे Greater Greater और आप बताए ये commentator में आप Qadukas को अपनी आम बोलचाल में क्या बोलते हैं Next we have फेटनी जो अंडे वगरा को फेटने के काम में आता है तो वो फेटनी को आप इंगलिश हो लेंगे Whisk Whisk Next word ए चाय की चन्नी चाय की चन्नी को आप इंगलिश हो बोलते हैं Tea Straner Next word ए चलनी जो आटा वगरा को चानने में काम में आती है इस तरीकी की चलनी को इंगलिश में कहेंगे Sifter Next है चलनी जो पास्ता वगरा के पानी को चानने में काम में आती है इस तरीकी की छलनी को कहेंगे calendar next word है मतनी मेरे आइसको रई बोलते हैं आप पते हैं कॉमेंट सेक्षिन में आपके आइसको क्या बोलते हैं वैसे इसको इंग्निश में बोलते हैं चर्नर अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है बेलन, बेलन को इंग्लिष में कहेंगे rolling pin, rolling pin next है और जिसके लोगी को बिलते हैं उस चकले काम इंग्लिष हो लेंगे pastry board, pastry board अब next है तभा जिसके रोटी को सेखते हैं उसको इंग्लिष में बोलेंगे griddle, griddle next word है चिम्टा जिससे आप रोटी को पकड़ कर सेखते हो तो उस चिम्टे को इंगलिश वोलेंगे tongs next है हसिया हसिया को इंगलिश में कहते हैं sickle next है silbata silbata को हम इंगलिश वोलेंगे grindstone next word है sarota ये nuts वगरा को काटने में काम में आता है तो sarota को इंगलिश वोलेंगे nutcracker nutcracker next word है chula chula को हम इंगलिश वोलेंगे stove stove next है kanister जैसे आपको दिखाय दे रहा होगा image में show हो रहा होगा steel के kanister हैं तो kanister को हम इंगलिश वोलेंगे canister canister next है oakley oakley या kharl इसको इंगलिश वोलते हैं mortar mortar और moosal moosal को इंगलिश वोलते हैं pestle pestle और इसको साथ में हिंदी में बोलते हैं khalbatta खalbatta तो इसको बोलेंगे mortar and pestle mortar and pestle next word है karchi ये soup वगरा को परोसने या दाल वगरा को परोसने में काम आता है तो karchi को हम इंगलिश वोलेंगे ladle ladle next है karchi ये पurady तल नेंके काम में आता है तो karchi को हम इंगलिश वोलेंगे skateboard next है dingchi dennigchi को इंगलिश वोलेंगे saucepan next है capta unity spatula spatula next है couple Qadai को इंगि वोक next है डोल्ची, डोल्ची को हम इंगलिश होलेंगे Milk can Milk can Next is धककन, धककन को इंगलिश में कहेंगे Lid Lid Next is भगउना, भगउना को इंगलिश में कहेंगे Pot Pot Next one we have बरतन की डलिया जो होती है उसको हम इंगलिश होलेंगे Dish rack Dish rack यह आप बोल सकते हैं, play track play track next है, juna जो बरतन को माजता है, steel का होता है उसको इंगलिश्य वोलता है, steel wool next word है, नीबू निचोडने वाला नीबू निचोडने वाला को इंगलिश्य वोलेंगे lemon squeezer and the last one is, आलू मसलने वाला आलू मसलने वाला को इंगलिश्य वोलेंगे, potato measure potato measure ये दोनों आज के quiz हैं, लिखकर बताए हमें comment section में इसके answer और अगर ये वीडियो आपको helpful लगा तो जाने से पहले वीडियो को like share जरूर कीजे और चैनल को subscribe भी कीजे मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिब बापाय